नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, धान रोपाई के बाद जब पौधे धान के सूखने लगते हैं तो किसान भाई बड़े लेवल पर कुछ वर्षों से एक ऐसी पेस्टिसाइड का प्रयोग धान की फसल में करते हैं जो धान के सीजन में सबसे ज़्यादा बिकने वाला प्रोडक्ट है, जो किसान भाई खरीद कर इसका उपयोग धान में करते हैं। यह इंसेक्टिसाइड धान में क्यों प्रयोग किया जाता है, इसके अंदर कौन सा फार्मूला, यह सिर्फ एक किसान भाइयों हम सब का वहम है। इस वहम को बिल्कुल दिमाग से निकाल देना चाहिए। यह मात्र थोड़े दिनों के लिए हमारी फसल सिर्फ हरी भरी दिखती है। ज़्यादा परसेंट में दीमक का हमला फसल में होता है तभी तत्काल किसान जो है क्लोरो 50 परसेंट दनादन खेत में डालने लगते हैं। इसका सीधा रिजल्ट हमारे मित्र जो कीट होते हैं, जीव होते हैं, वो ख़त्म हो जाते हैं। सबसे बड़ा जो वफादार मित्र होता है केचुआ भी मर जाता है, मेढक तक मर जाते हैं किसान भाइयों, जो हापर जैसे कीटों को खाकर ख़त्म कर देते हैं। अगर आपके खेत में बहुताय मात्रा में दीमक का हमला होता है तभी क्लोरो जैसे इंसेक्टिसाइड का उपयोग करें। वह भी किसान भाइयों 20 परसेंट वाली पावर की जो आती है और आप लोगों को वही प्रयोग करना है। खेत के किनारों पर दीमक अगर हमला करती है तो सिर्फ उसी एरिए में ही क्लोरो को डालें, ना कि पूरे खेत में किसान भाइयों आप डालें। जहां पर पानी खेत में भरा रहता है तो वहां पर दीमक नहीं आती है। इससे छुटकारा पाने के लिए किसान फसल चक्र जरूर अपनाना चाहिए, जैसे बदल बदल कर फसलों की खेती करें। वह सबसे ज़रूरी है हरी खाद समय समय पर बनाते रहें। गर्मियों में गहरी जुताई खेतों की करनी चाहिए जिससे दीमक से छुटकारा मिलेगा। वहीं बिना सूझबूझ के क्लोरो का प्रयोग करते हैं तो क्या होगा किसान भाइयों, अपने जितने भी मित्र कीट हैं और जीव हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। तब एक अच्छे उत्पादन की हम आस नहीं किसान भाइयों अपनी फसल से रख सकते हैं। बस जहर से बचना है, जैसे हम सब बचते हैं वैसे ही हमारी अपनी मिट्टी जो है माँ को बचाना है। किसान भाइयों इस वीडियो को और किसानों तक भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। किसान भाइयों ना तो मैं आप लोगों को दानेदार जहर रिकमेंड करता हूं धान की फसल में प्रयोग करने का, ना ही कोई जो जहर आता है लिक्विड में, तो मेरी कोई रिकमेंड नहीं है, आप अपनी मर्जी से प्रयोग कर सकते हैं किसान भाइयों। जय हिंद, धन्यवाद।